पीएफ खाते में e-nominee दर्च कराना है बहुत ही असान। सबसे पहले e-PFO की वेब साइट पर जाएं। और उसमें Services section में For Employees पर क्लिक करें। अब Member UAN या फिर Online Services पर क्लिक करें। इसके बाद अपना UAN और Password डाल कर Login कर लें। अब Manage टाब में जाएं और e-nomination को सेलेक्ट करें। स्क्रीन पर Provide Details का टाब आएगा, वहाँ पर Save पर क्लिक कर दीजिए। अब Family Declaration अपडेट करने के लिए Yes पर क्लिक करें। और फिर Add Family Details पर क्लिक करें। आप एक से ज्यादा nominee भी add कर सकते हैं। और किसे कितना हिस्सा देना है, इसके लिए Nomination Details पर क्लिक करें। Details डालने के बाद Save EPF Nomination पर क्लिक करें। इसकी verification जो है वो OTP से होगी। और OTP जनरेट करने के लिए E-Sign पर क्लिक करें। अब OTP डाल कर Submit कर दें, इसी के साथ ही Nomination दर्ज हो जाएगा।